हिरोशिमा ये नाम सुनते ही आज भी दुनिया थरथरा उड़ती है काम जाती है जी सेवन समीट की मेरी इस वीजिट में मुझे सबसे पहले पुझ्य माहत्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरन का सवभाग्य मिलना यह अपने आप में बहुती बड़ा सुयोग है आज विश्व क्लाइमेट और आतंगवाद की लड़ाई से जूज रहा है पुझ्य बापू के आदर्श क्लाइमेट के साथ जो लड़ाई है उसे जीतने का उत्तम से उत्तम मार्ग है उनकी जीवन शैली प्रकूती के प्रती सम्मान, समन्वय और समर्पन का उत्तम उधारन रही है उसी प्रकार से बुद्ध और गांदी की धर्ती जिसने विश्व को शांति का संदेश दिया हिरोश्यमा के धर्ती पर और जपान जो कि भगवान बुद्ध के विचारों के है पल्लवीत पोशित है वहां पुझ्य बापु की प्रतिवा अहिंसा के करुणा के उन विचारों को आगे ले जाने में बहुत बड़ी प्रेणा बनेंगे मेरे लिए खुशी की बात है कि जपान के प्रधानमंत्री पिछले दिनों जब भारत आये थे तो मैंने उन्हें बवदगा से लाया हुआ एक पवित्र ब्रुख्ष का पौधा दिया था और आज उन्होंने मुझे बताया कि उन्होंने उस बोधी ब्रुख्ष का पौधा था वो हिरोशिमा के गार्डन में लगाया है ताकि हिरोशिमा आते ही याद आते ही शांती के महत्वश दुनिया समझ सकती है मैं पुझे बापु को आदरपो के सरधांजली देता हूँ मैं हिरोशिमा के मेर का यहां की काउंसिल का जपान गवर्मेंट का रदे से अभार व्यक्ते करता हूँ तो उन्होंने पुझे बापु की प्रतिमा को यहां पर स्थान दिया और मुझे आज उसका लोकारपणने करने का अउसर दिया है हम सब पुझे बापु के आदर्शों को जानने का जीने का और जगत के कल्यान के रास्ते पर चलने का प्रयास करें यहीं उनको सची तदांजली होगी